ये कहानी है एक जंगल की जहाँ सभी जानवर एक दूसरे से खफा रहते थे, जैसे कि शेर, बाबर, शेर, डायनासोर, गंदा चिता और भालू जैसे जानवर जंगल में रहते थे। इन्हीं के बीच सांप और बाघ भी रहते थे, जो बहुत ही घने मित्र थे, जिनकी दोस्ती ने जंगल के सभी जानवरों को एक सीख दी। बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गांव में एक सांप और एक बाघ बहुत अच्छे दोस्त थे। यह गांव जंगल के किनारे बसा हुआ था और यह सांप और बाघ दोनों ही उसी जंगल के हिस्से थे। एक, एक दिन सांप और बाघ ने फिर से एक नई बातचीत शुरू की। बाघ ने कहा,
दोस्त, हम यहाँ जंगल में एक साथ रहते हैं, फिर भी हमारी बातचीत में कभी न कभी एक नई रुचि होती है। हमें और भी कुछ नया करना चाहिए।
सांप ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया।
हाँ, तू ठीक कह रहा है दोस्त। हमें अपने जीवन को और भी रंगीन बनाने की जरूरत है। क्या कर सकते हैं हम?
बाघ ने गहराई से सोचा और फिर बोला।
हम एक साथ जंगल के अंदर घूमकर और नए स्थानों को खोजकर देख सकते हैं। हमें यहाँ के अलावा और भी जगहों का पता करना चाहिए।
सांप ने सोचा और फिर हंसते हुए कहा।
यह एक बहुत अच्छा आइडिया है दोस्त। हम अपने जीवन को और भी रोचक बना सकते हैं। चलो, हम आज से ही यह कार्यक्रम शुरू करते हैं।
इसके बाद सांप और बाघ ने मिलकर जंगल के अनजाने हिस्सों को खोजना शुरू किया। उन्होंने नए पशुओं से मिलकर नई दोस्तियां की और अपने जीवन को और भी रंगीन बना दिया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि कभी-कभी हमें अपने आसपास की दुनिया को और भी बेहतरीन तरीके से जानने की ज़रूरत होती है और नए अनुभवों को अपनाने का साहस करना चाहिए।